subscribe कीजिए Fk guru channel को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए दोस्तों, हम आगे चलते हैं।
हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो Fk guru channel. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप दो गाय से फार्म खोल सकते हैं, क्या इसे बेनिफिट होगा या बेनिफिट नहीं होगा। तो मैं आपको बता दूं कि हमने भी दो गाय लेकर आया हूं और दोनों गाय मैं लोकल से खरीदा हूं, यानी कि विलेज एरिया से, गांव एरिया से खरीदा हूं किसान के द्वारा, क्योंकि मैं मेला में से लेकर नहीं आया। क्योंकि मेला में क्या होता है, लोग दूध बढ़ाने के लिए बहुत सा दवा देते हैं, उससे क्या होगा कि क्या मालूम वो बाद में घर पे आने के बाद से लेकर आइएगा, उसके बाद दूध दे ना दे, कोई गारंटी नहीं है। इसके लिए हमने क्या किया कि हमने जो विलेज में गांव में होता है वहाँ पे पता किया, पता करके हमने दो गाय खरीदा। ये एक जो गाय देख रहे हैं आपको जो फोटो में आ रहा है, ये गाय आपको हमने लिया था तेईस हज़ार रुपये में। इसका दूध होता है, बोला था ग्यारह लीटर लगभग, बट अभी ये आठ से नौ लीटर दूध देती है, क्योंकि खान पान से भी कुछ दूध कम हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे कुछ और खाती थी और यहाँ पे आने के बाद से कुछ गाय और खाया करती है, इसके लिए दूध कम हो जाता है। दोस्तों मैं एक बार से रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को subscribe नहीं किया, जल्दी से subscribe कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो जल्दी से लाइक भी कर दीजिए। मैं आपको बता दूं कि मैंने आपको बताया था कि मैं अपने bakri farm खोल रहा हूं, मैं शेड वेड सब बना चुका था, मगर अभी जो है बाउंड्री के जो होता है फिनिशिंग का काम चल रहा है, बाउंड्री में बाउंड्री किया जा रहा है पूरा दूर से, क्योंकि बकरी उकरी जब घूमने के लिए निकले तो उसके अंदर वो रहे, बाहर ना जाए। रात के टाइम में फार्म के अंदर आ जाए, दिन में वो घूमे। वहीं पे हमने गाय के लिए भी, हमने छः गाय के लिए वहाँ पे उसके लिए पूरा सिस्टम बना दिया हूँ। तो इसलिए मैं सोचा दो गाय लेकर आया हूँ। और क्योंकि बकरी जो आएगी, बकरी के रहने के बाद से वो वहाँ पे मान लीजिए बकरी हमारा है तो कम से कम दो साल के बाद ही हमको बेनिफिट आना चालू होगा। उससे पहले मैं जो गाय से कमाऊंगा उस गाय उस बकरी को खिलाने में लगा सकता हूँ। मेरे घर से फिर पैसा मेरा नहीं लगेगा, एक बार जितना लगेगा मैं लगाकर फिर लगाने की ज़रूरत नहीं है। और घर वाले दूध भी अच्छे से खा लेंगे और साथ में जो भी दूध बचेगा उससे हम अपने bakri farm में यूज कर सकते हैं। और जो आप वाइट वाला गाय देखे हैं, वो गाय हमने लिया था छब्बीस हज़ार चार सौ रुपये में। जो अभी वो गाय दूध उसका भी लगभग ग्यारह लीटर के लपेट में है, मिला जुला के बाईस, बीस से बाईस लीटर दूध मेरा हो जाता है। और हम इस दूध को चालीस रुपये लीटर सेल करते हैं। लगभग हमको रोज़ाना का आठ सौ से नौ सौ रुपया मिल जाता है। उसे क्या होता है कि हम अपने गाय में भी खर्चा कर देते हैं और जो दूध कुछ पैसा बच भी जाता है। मगर जब मेरा फार्म बकरी का हो जाएगा तो पैसा मैं उधर यूज कर सकता हूँ, इसीलिए मैं बता रहा था। और रहा बात गाय को खिलाने पिलाने में, तो जितना भी अगर दूध दे रही गाय उसका आधा पैसा उस गाय में खर्चा कर दीजिए, बाकी जो पैसा आप रख सकते हैं। एक छोटा सा वीडियो था दोस्तों। अगर आप इस चैनल को आप subscribe कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you for watching, bye bye.